नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24 और मैं हूं आप सभी के साथ ब्रह्मचारी आशीष। शिक्षा विभाग से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर, जो कुलपतियों के मीटिंग में शामिल न होने के कारण KK Pathak ने उनके बैंक खातों पर प्रतिबंध लगा दिया था, अब उस पर से प्रतिबंध हटा दिया गया है, लेकिन उसके साथ एक बड़ी शर्त रख दी गई है। क्या कुछ है पूरी अपडेट जानिए। बिहार के विश्वविद्यालयों के बैंक खातों पर लगी रोक हटा दी गई है। शिक्षा विभाग की बैठक में कुलपतियों के न आने के बाद अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने सारी यूनिवर्सिटी के बैंक खातों पर रोक लगा दिया था। इसके बाद गंभीर संकट खड़ी हो गई थी। शिक्षकों को लेकर कर्मचारियों के वेतन रुक गए थे। आज शिक्षा विभाग ने रोक हटाई, लेकिन उसी के साथ एक बड़ी शर्त रख दी है। शिक्षा विभाग के उपनिदेशक दीपक कुमार सिंह ने सारे कुलपतियों को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि शिक्षा विभाग द्वारा सभी विश्वविद्यालयों के सभी खातों के संचालन पर अगले आदेश तक रोक लगाई गई थी। इस क्रम में निर्देशानुसार अंकित करना है कि अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में विश्वविद्यालयों में विलंबित परीक्षाओं की स्थिति की समीक्षा तथा चालू परीक्षाओं की समयबद्धता की स्थिति की समीक्षा हेतु एक बैठक जो है वो दिनांक 9 मार्च 2024 को 12 बजे मध्यम में मदन मोहन झा स्मृति भवन में शिक्षा विभाग में आयोजित की गई है, जिसमें कुलपति, कुल सचिव एवं परीक्षा नियंत्रक द्वारा सभी प्रतिवेदनों के साथ ससमय भाग लिए जाएं। उक्त समीक्षा बैठक में कुलपति समेत सभी पदाधिकारियों के साथ भाग लेने की प्रत्याशा में बैंक खातों के संचालन पर रोक को तत्काल स्थगित रखने का निर्णय लिया गया है। और उसी के साथ साथ शिक्षा विभाग के इस पत्र से स्पष्ट है कि बैंक खातों पर रोक सिर्फ 3 दिनों के लिए हटाई गई है। 9 मार्च को शिक्षा विभाग ने फिर से सारे कुलपति, कुलसचिव एवं परीक्षा नियंत्रक की बैठक बुलाई है। अगर उस बैठक में वे शामिल नहीं होते हैं तो फिर से बैंक खातों पर रोक लगेगी। तो बता दें आपको कि KK Pathak के निर्देश पर शिक्षा विभाग ने 28 फरवरी को बिहार के सभी विश्वविद्यालय के कुलपति, रजिस्ट्रार और परीक्षा नियंत्रकों की बैठक बुलाई थी। राजभवन के आदेश पर कुलपति इस बैठक से दूर रहे। इस पर एक्शन लेते हुए KK Pathak ने सभी कुलपतियों का वेतन बंद कर दिया था और विश्वविद्यालयों के बैंक खातों के संचालन पर रोक लगा दी थी। KK Pathak के आदेश पर विश्वविद्यालय के कुलपतियों और दूसरे पदाधिकारियों पर केस भी दर्ज कराया जा रहा है। हालांकि इसके बाद राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने सभी यूनिवर्सिटी के बैंक खातों पर लगी रोक को हटाने का आदेश दिया। उनके प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंग्यू ने बैंक की शाखाओं को पत्र लिखकर खाता को चालू करने का आदेश दिया था, लेकिन बैंकों ने राज्यपाल के आदेश को नहीं माना और बैंक खातों पर प्रतिबंध रोक जो है वो लगी रही। तो ऐसे में एक बड़ी अपडेट जो है फिलहाल निकल करके सामने आ रही है। 3 दिन बाद जो है फिर से एक बैठक बुलाई गई है। अगर उसमें रजिस्ट्रार, कुलपति समेत परीक्षा नियंत्रक जो है वो अगर नहीं पहुंचते हैं तो फिर से उनके खातों पर रोक लग सकती है। तो ऐसे में जो बड़ी जानकारी है फिलहाल वो यही है कि सशर्त जो है बैंक के जो खाते थे उस पर प्रतिबंध लगे थे उसको हटा दिया गया है। आगे में क्या कुछ होगा ये देखने वाली बात होगी। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए NBC 24 पर। अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त करें।